सोमवती अमावस्या है और इस मौके पर हरिद्वार में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी है। सुबह से ही हर की पैड़ी समेत हरिद्वार के सभी गंगा घाटों में श्रद्धालु स्नान कर रहे हैं और अमावस्या पर स्नान के साथ दान पुण्य का भी खास महत्व है। तो आपको बता दें कि आज सोमवती अमावस्या है और इस बीच काफी बड़ी संख्या में श्रद्धालु जो है हरिद्वार पहुंच रहे हैं। श्रद्धालु जो है आस्था की डुबकी लगा रहे हैं और इसी बीच आप देख सकते हैं तस्वीरें। आज सोमवती अमावस्या का स्नान करने का अपना एक खास महत्व माना जाता है। ये तस्वीरें uttarakhand के हरिद्वार से हैं, जहां पर आस्था की डुबकी लगाते हुए इन श्रद्धालुओं की तस्वीर आप देख सकते हैं। और इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे सहयोगी राजकुमार पाल इस वक्त हरिद्वार से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राजकुमार, किस प्रकार का माहौल इस वक्त हरिद्वार में देखने को मिल रहा है, क्योंकि आज सोमवती अमावस्या है, ऐसे में बड़ी संख्या में श्रद्धालु जो है हरिद्वार पहुंच रहे हैं, आस्था की डुबकी लगा रहे हैं। सबसे पहले हरिद्वार में इस वक्त किस प्रकार का माहौल देखने को मिल रहा है?
बिल्कुल निशा, आपको बताना चाहेंगे कि तरीके से जो है आज सोमवती अमावस्या स्नान है का आज पर्व जो है पूरे देश में मनाया जा रहा है। उसी के साथ साथ जो है धर्मनगरी हरिद्वार में जो है सोमवती अमावस्या का स्नान इस वक्त चल रहा है। लाखों की संख्या में श्रद्धालु धर्मनगरी हरिद्वार पहुंच रहे हैं। हर की pauri सहित तमाम अन्य घाटों पर जो है श्रद्धालुओं का सुबह तड़के से ही तांता लगा हुआ है। गंगा में स्नान करने का, दानपुर करने का एक विशेष महत्व पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माना जाता है। बता दें कि उन्नीस साल के बाद ऐसा संयोग बना है कि मावस जो है सोमवती अमावस्या जो है सावन के महीने में पड़ रही है, जिसका एक अलग ही महत्व माना जाता है, जिसके तहत श्रद्धालु गंगा में स्नान करते हैं और अपनी अपनी मनोकामना मांगते हैं। वहीं अगर सुरक्षा की बात करें तो सुरक्षा को लेकर जो है ग्यारह सुपर जोन और बाईस जोन और उनतीस उनतालीस सेक्टर में जो है पूरे मेला क्षेत्र को बांटा गया है। तमाम पुलिस अधिकारी यहाँ पर तैनात किए गए हैं। सुरक्षा को लेकर कड़े इंतजाम यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। जी निशा।
बिल्कुल राजकुमार, वहीं बात कर ली जाए, आज सोमवती अमावस्या है और आस्था की डुबकी लगाने के लिए श्रद्धालु बड़ी संख्या में हरिद्वार पहुंचे, क्या कुछ कहना है हरिद्वार जो श्रद्धालु हरिद्वार इस वक्त पहुंचे हैं?
जी देखिए निशा, बिल्कुल आपको बताना चाहेंगे कि वैसे तो हर साल में बारह अमावस आती है, लेकिन सोमवती अमावस जिस दिन पड़ती है, सोमवार के दिन पड़ने वाली अमावस्या को सोमवती अमावस कहा जाता है, जिसका पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जो है अलग ही महत्व होता है, जिसमें गंगा स्नान करना, दान पुण्य करना, अपने पितरों के लिए मोक्ष के कामना करना, इन सबको लेकर जो है श्रद्धालु हरिद्वार पहुंचते हैं और गंगा स्नान करते हैं। लगातार ये सिलसिला सुबह तड़के से ही जारी है। लगातार लाखों की संख्या में जो श्रद्धालु धर्मनगरी हरिद्वार पहुंच रहे हैं और अन्य अन्य घाटों पर जो है लगातार श्रद्धालु आस्था की डुबकी लगाते हुए दिख रहे हैं।
हम्म बिल्कुल।
तस्वीरों के माध्यम से भी आप देख सकते हैं कि कितनी भीड़ है, लबालब है जो हर की pauri घाट है, अन्य घाटों पर भी भीड़ इसी तरीके से देखी जा सकती है।
हम्म
लगातार एक जो है धार्मिक आस्था का माहौल यहाँ पर देखने को मिलता है।
बिल्कुल राजकुमार, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।